डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा जो टॉपिक है वो है common pathophysiology of cancers. Common pathophysiology of cancer का मतलब ये है कि ये अलग से कोई आईएनसी का टॉपिक नहीं है, लेकिन अभी तक हम जो कैंसर्स की क्लासेस देख रहे हैं उसके अंदर पैथोफिजियोलॉजी मैंने आपको नहीं पढ़ाई है, राइट। लेकिन ये एक पैथोफिजियोलॉजी ऐसी है जो आपके किसी भी cancer के अंदर सेट हो जाएगी। यूनिवर्सिटी एग्जाम्स के अंदर लिखने के लिए ये एक कॉमन pathophysiology है जो कि हर तरह के cancer में होती ही होती है। मानो हम ये समझ रहे हैं कि cancer किस तरह से होता है, राइट। cancer की pathophysiology क्या होती है, cancer किस तरह से डेवलप होता है, उस चीज़ को इस क्लास में समझेंगे। और साथ में कॉम्प्लीमेंट्री के रूप में हम कुछ और चीज़ें भी समझेंगे कि क्या टर्मिनोलॉजी है, किस तरह से cancer के वर्ड बनते हैं, क्या कॉमन कॉन्सेप्ट है, उसको हम समझेंगे ताकि cancer से जुड़ी हुई आपका जो भी कॉन्सेप्ट है थोड़ा और क्लियर हो जाए, डाउट क्लियर हो जाए। सो डियर स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ तो ये कि नियोप्लेजिया क्या है। यदि मैं आपके सामने एक क्वेश्चन फेंक दूं और पूछूं कि नियोप्लेजिया क्या है, तो आपके सामने, आपके माइंड में क्या आंसर आना चाहिए, राइट। आपके माइंड में क्या आंसर आना चाहिए। अब माय डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको cancer का एक कॉमन कॉन्सेप्ट बताना चाहता हूँ, राइट, जिससे आप नियोप्लेजिया को अच्छे से समझ जाओगे, जिससे आप cancer को अच्छे से समझ जाओगे। तो यहाँ पर ये अपनी नॉर्मल सेल है, ये बॉडी की नॉर्मल सेल है जिसके अंदर पाया गया है केंद्रक, जिसके अंदर पाया गया है केंद्रक। तो आपको नॉर्मल बॉडी सेल्स के अंदर जो ब्लैक कलर के डॉट दिख रहे हैं, ये क्या है? केंद्रक है। ये क्या है सर? केंद्रक है। नॉर्मल सेल्स हैं, हेल्दी सेल्स हैं, जैसी आपके अंदर हैं जैसी मेरे अंदर हैं। लेकिन यदि किसी भी कारणवश, पहले हम एक कहानी को समझेंगे, कहानी को समझने के बाद हमारा pathophysiology वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और सारी टर्मिनोलॉजी भी हमें क्लियर हो जाएगी। नियोप्लेजिया क्या है, कॉन्सेप्ट ऑफ cancer क्या है, pathophysiology क्या है, सारी डाउट आपको क्लियर हो जाएंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्लास है, बहुत बड़ी मेहनत के बाद ये चीज़ें आपके सामने लाया हूँ, तो आपको थोड़ा समझना होगा, राइट। तो यहाँ पर मैंने आपके सामने नॉर्मल cancer सेल्स बनाई, राइट, हमारे बॉडी की। अब मैं लिखता हूँ कि सर ये ब्लैक कलर का कोई कार्सिनोजेनिक एजेंट है, राइट। यहाँ पे मैं बना देता हूँ, ये कार्सिनोजेनिक एजेंट है। ये क्या है? कार्सिनोजेनिक एजेंट है। कोई भी कार्सिनोजेनिक एजेंट हो गया।
अब ये कार्सिनोजेनिक एजेंट का काम क्या रहता है? cancer बनाना। अब कार्सिनोजेनिक एजेंट कुछ भी हो सकता है, कोई भी फैक्टर हो सकता है, एज हो सकती है, इसकी जगह कोई रिस्क फैक्टर हो सकता है, ह्यूमन पेपिलोमा वायरस हो सकता है ये, राइट, या फिर कोई इन्फेक्शन हो सकता है, लॉन्ग टर्म में इन्फेक्शन, या फिर कोई रेडिएशन हो सकता है, या कोई कीमोथेरेपी का साइड इफेक्ट हो सकता है, कोई भी फैक्टर हो सकता है जो कि cancer के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अब जैसे ही ये इसके कांटेक्ट में आता है, ये फैक्टर किसके कांटेक्ट में आता है? बॉडी के कांटेक्ट में आता है, तो बॉडी के अंदर सर क्या हो जाएगा? बॉडी के अंदर हो जाएगा जीन म्यूटेशन। बॉडी में ब्लू कलर का क्या हो जाएगा? Gene mutation. Body में क्या हो गया? जीन म्यूटेशन हो गया। सेल की बॉडी के अंदर, सेल के अंदर जो डीएनए है, जो जीन है, उसके अंदर म्यूटेशन हो गया, एबनॉर्मल चेंजेस आ गए, राइट। अब इस सेल का जो भी डिवीजन होगा, उससे जो सेल्स बनती है वो एबनॉर्मल सेल बनेगी। उससे जो सेल बनेगी वो कैसी बनेगी? एबनॉर्मल सेल बनेगी। अब हमारी जो रेड कलर की जो सेल है, ये रेड कलर की सेल हमारे लिए नॉर्मल सेल है, जबकि ये जो ब्लू कलर की सेल है ये हमारे लिए एबनॉर्मल सेल हो गई। अब मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूं कि नॉर्मल सेल का एक लक्षण होता है, नॉर्मल सेल या राइट, नॉर्मल सेल का एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कि ये अपने जैसी ही नॉर्मल सेल बनाती है। मतलब नॉर्मल सेल्स जब डिवाइड होती, डिवीजन होता है इनका, तो ये अपने जैसी नॉर्मल सेल बनाती हैं। लेकिन एबनॉर्मल सेल की ऐसी कोई क्वालिटी नहीं होती है, ये अपने जैसी नो सेल बनाने में सक्षम नहीं होती है, या फिर अपन कह सकते हैं कि ये जितनी भी सेल्स बनाएंगी वो सब एबनॉर्मल सेल बनाएंगी। ओके, दूसरा ये रहता है कि cancer सेल जो रहती है, नॉर्मल सेल के अंदर ये क्वालिटी रहती है कि नॉर्मल सेल यदि किसी कारणवश डैमेज हो जाए, ये नॉर्मल सेल किसी कारणवश यदि डैमेज हो जाए, पार्शियल डैमेज हो जाए, तो ये अपने आप को रिकवर करने में, रीहील करने में और बची कुची सेल्स वापस अपनी स्पीड बढ़ा देती हैं और सेल डिवीजन करके अपने टिश्यू को अपनी नॉर्मल जो मेंटेनेंस है उसके लिए ये हेल्प करती है, अपने आप को मेंटेन कर लेती है, अपनी क्षतिपूर्ति करने में ये सक्षम है, राइट। लेकिन एबनॉर्मल सेल्स जो हैं उनके अंदर ये लक्षण नहीं होते हैं, एबनॉर्मल सेल्स में वो लक्षण नहीं होते। इसीलिए हम देखते हैं कि हम यदि कोई कीमोथेरेपी दें तो कीमोथेरेपी के अंदर डैमेज इनको भी होता है और कीमोथेरेपी के अंदर डैमेज इनको भी हो सकता है। लेकिन इनको डैमेज होने के कारण से क्या होता है कि इनके अंदर अपने आप के मेंटेनेंस की, अपने आप की क्षतिपूर्ति करने की इनके अंदर सामर्थ्यता नहीं होती है और ये सेल्स डिस्ट्रॉय हो जाती है। जबकि नॉर्मल सेल यदि पार्शियली थोड़ी सी डैमेज हो जाए तो वो अपने आप को वापस रीहील कर सकती है। इसलिए कीमोथेरेपी के अंदर cancer सेल्स डिस्ट्रॉय हो जाती है और नॉर्मल सेल डिस्ट्रॉय नहीं होती है।
लेकिन किसी कारणवश यदि कीमोथेरेपी का डोज यदि बढ़ जाता है या एबनॉर्मल हो जाता है तो ये नॉर्मल सेल के अंदर भी एक तरह से कार्सिनोजेनिक एजेंट का रूप ले सकता है और कीमोथेरेपी के साइड इफेक्ट से नॉर्मल सेल के अंदर भी cancer बन सकते हैं। या अपन ये कहें sorry radiation therapy, right, radiation therapy का इस तरह से यदि डो, डोज आए तो ये कार्सिनोजेनिक सॉरी जो है वो रेडियो रेडिएशन थेरेपी से नॉर्मल सेल के अंदर भी cancer होने की संभावना हो सकती है। तो रेडिएशन थेरेपी, कीमोथेरेपी एक तरह से ट्रीटमेंट के लिए रूप रूप में you, use किए जाते हैं, लेकिन इनके साइड इफेक्ट से दूसरे टाइप के cancer भी बन सकते हैं। तो ये छोटा सा कॉन्सेप्ट था, राइट, सिर्फ समझने का था, ओके। अब मैं आपसे ये कहता हूँ कि जो नॉर्मल सेल्स हैं उससे जो एबनॉर्मल सेल बनी है, राइट, सपोज ये एबनॉर्मल सेल्स बनी, सपोज करो कि ये एबनॉर्मल सेल बनी, ओके। तो आपसे ये कहना चाह रहा हूं कि पहले क्या थी, ये सब नॉर्मल सेल थी, लेकिन फर्स्ट में जैसे जो एबनॉर्मल सेल बनती है ये एक तरह से नया इनोवेशन हो जाता है। भले ये एबनॉर्मल इनोवेशन है, अपने किसी काम का इनोवेशन नहीं है ये, लेकिन ये एक तरह से नया क्रिएटिविटी हो जाती है, एबनॉर्मल क्रिएटिविटी होती है, कुछ नया हो जाता है। ये नॉर्मल सेल के दृष्टि से देखें तो ये कुछ अपने आप में नया हो जाता है। इसलिए इस तरह से नए बने हुए प्लाज्म को अपन कहते हैं नियोप्लाज्म। इसको हम क्या कहते हैं, नियोप्लाज्म, राइट। तो अपन वापस पहली स्लाइड पे आ जाते हैं कि नियोप्लेजिया या नियोप्लाज्म क्या है। तो जब नॉर्मल सेल के अंदर सेल म्यूट, जीन म्यूटेशन होता है और एबनॉर्मलिटी आती है, तो फर्स्ट में जो एबनॉर्मलिटी बनती है उस एबनॉर्मलिटी को अपन नियोप्लेजिया कहते हैं, जो कि न्यू रहती है, अनकंट्रोल्ड रहती है, अनकोऑर्डिनेटेड रहती है, ग्रो करती है, that is not under the physiological control, जो कि हमारी बॉडी की फिजियोलॉजिकल कंट्रोल के अंडर नहीं रहता है, ये एबनॉर्मली ग्रोथ करता रहता है। और यही क्या है, cancer है। तो यहाँ पे cancer के कुछ और कॉन्सेप्ट अपन समझ लेते हैं, फिर pathophysiology की तरफ दौड़ेंगे। First point, <clears throat> general rule of the naming, किस तरह से नाम दिए जाते हैं। तो बिगनिंग के अंदर स्टार्टिंग में कोई यदि ट्यूमर बनता है, नया ट्यूमर बनता है जिसको अपन नियोप्लेजिया कहते हैं, नॉर्मल सेल के अंदर कुछ एबनॉर्मलिटी आने के कारण से वो अपने आप में कुछ नया हो जाता है और उसे हम नियोप्लाज्म कहते हैं या नियोप्लेजिया कहते हैं। यदि वो फंक्शनल सेल के अंदर हो तो उसे हम पेरेन्काइमल कहते हैं, राइट। इसके बाद यदि वो एक जगह पर रहकर अपनी साइज में बढ़ता है तो उसे हम बिनाइन ट्यूमर कहते हैं, जिसको, जिसके लिए हम ओमा वर्ड यूज करते हैं।
और कुछ सेल्स क्या होती हैं जो कि एपिथेलियल सेल्स, जैसे कि एपिथेलियल सेल के अंदर यदि ये cancer जैसी कंडीशन बनती है, राइट, तो टिश्यू के नाम के अकॉर्डिंग हम पीछे कार्सिनोमा लगाते हैं, right, squamous cell carcinoma, right, इस तरह से ये इनका नाम रहता है। इसके बाद नेक्स्ट एक कॉन्सेप्ट और है कि ग्लैंडुलर टिश्यू यदि कोई रहता है तो ग्लैंडुलर टिश्यू के लिए अपन एडिनो वर्ड यूज करते हैं और उसके अंदर cancer बनता है तो हम उसके लिए एडिनोमा वर्ड यूज करते हैं। तो इसी तरह से यहाँ पे एडिनोमा बन जाता है। यदि मेलानोसाइट्स के अंदर cancer बन जाए तो अपन उसे मिलेनोमा कहते हैं, राइट। इस तरह से मेसेनकाइमल टिश्यू के अंदर जो अपने आप में सॉफ्ट टिश्यू है, सॉफ्ट टिश्यू में cancer बनता है, उसको हम सार्कोमा के नाम से जानते हैं। तो ये सार्कोमा का कार्सिनोमा रिलेटेड कॉन्सेप्ट थे। सार्कोमा का एक अपन और अलग से लेक्चर लेंगे, उसके अंदर सारा डिटेल समझेंगे। अब आइए डियर स्टूडेंट्स, आज हम इस pathophysiology को पढ़ लेते हैं ताकि जितनी अपनी पिछली क्लासेस हैं उस सारे नोट्स के अंदर हम इस pathophysiology को लिख सकें। तो मैंने पहले क्या बताया कि ड्यू टू इटियोलॉजिकल फैक्टर सबसे पहले क्या होता है, जीन म्यूटेशन होता है। जीन म्यूटेशन होते ही तुरंत नया कोई एबनॉर्मल cancer सेल बनती है जिसको हम फॉर्मेशन ऑफ नियोप्लेजिया कहते हैं। फॉर्मेशन ऑफ नियोप्लेजिया यदि एक जगह पर रहकर ग्रोथ करती है, अनकंट्रोल्ड एबनॉर्मल ग्रोथ करती है और ये कहीं स्प्रेड होने के लिए एबल नहीं है, तो ये एक तरह से गठान बनाती है जिसको अपन बिनाइन ट्यूमर कहते हैं। और यदि ये ग्रोथ होती रहती है और यदि एबल टू स्प्रेड होती है तो स्प्रेड होने के बाद ये मैलिग्नेंट कहलाती है, राइट। बिनाइन ट्यूमर यदि लंबे समय तक रहता है तो वो मैलिग्नेंट में कन्वर्ट हो सकता है। बिनाइन ट्यूमर की विशेषता यह कि ये एसिम्टोमेटिक रह सकता है या फिर may be affective the function of the surrounding tissue, या फिर सराउंडिंग टिश्यू पे कंप्रेशन डाल के वहाँ के फंक्शन को ये अफेक्ट कर सकता है। और मैलिग्नेंट जो है वो तो डेफिनेटली स्प्रेड होती है और मल्टी सिस्टम में, मल्टी ऑर्गन में जाके वहाँ के फंक्शंस को अल्टर करती ही है। तो इस तरह से ये pathophysiology हो गई, बहुत ही सिंपल है, हर cancer के अंदर काम आएगी। सो डियर स्टूडेंट्स, यही अपनी क्लास का आज एंडिंग था कि pathophysiology क्या है। बहुत ही सिंपल pathophysiology है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अपने नोट्स के अंदर लिख सकते हैं। All the best. Next class के लिए आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और नोटिफिकेशन मिलते ही आपको 24 से लगा के, है ना, मैक्सिमम 48 आवर्स, 48 आवर्स के अंदर आपको अपनी अटेंडेंस दे देनी है। All the best.